दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक बेहतरीन clickable thumbnail कैसे बनाया जाता है, ठीक है। चलो दोस्तों, मेरा नाम Pankaj Kumar है और आपको Shikha De Gyan बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे channel को subscribe नहीं किया तो subscribe करके साथ ही बेल आइकन प्रेस करके आपको ऑल पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों बात यह है कि जैसे हम अच्छा खासा वीडियो बना लेते हैं, ठीक है, अपलोड भी कर देते हैं उसको, टैग टाइटल डिस्क्रिप्शन वगैरह अच्छी तरीके से लगा देते हैं, लेकिन उसमें व्यूज ही नहीं आता। तो रीज़न क्या है? रीज़न सबसे बड़ा दोस्तों ये है कि आपके thumbnail पे क्लिक ही नहीं आ रहा। जब तक आप एक अच्छा खासा thumbnail नहीं बनाएंगे तो उसमें क्लिक नहीं आएगा, जिससे फिर आपकी वीडियो में व्यूज नहीं आएगा। तो दोस्तों स्क्रीन में ध्यान दीजिए, आपको एक एक स्टेप को बारीकी से समझना है, तभी आप एक बेहतरीन thumbnail बना पाएंगे, ठीक है। वीडियो स्किप कर करके देखोगे ना तो घंटा कुछ समझ नहीं पाओगे, ठीक है, मैं पहले ही बता देता हूँ। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पे।
तो दोस्तों मैं आ गया हूँ मोबाइल के स्क्रीन पर, तो मैं पिक्सल लैब को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले क्या करना है कि थ्री डॉट पे क्लिक करना है और इमेज साइज पे क्लिक करना है। यहाँ पर कस्टम पे क्लिक करके आपको youtube thumbnail सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद ओके कर देना है। इसके बाद दोस्तों वीडियो का टॉपिक लिखना है, जिस टॉपिक में आप वीडियो बनाए हो, तो मैं लिख लेता हूँ, ठीक है। तो ए पे क्लिक करके और टेस्ट पे क्लिक करके मैं यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके अपने वीडियो का टॉपिक लिख लेता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसको हटा देता हूँ और यहाँ पे लिख लेता हूँ वायरल टैग्स। इसके बाद डन कर देता हूँ, यहाँ पर मैं ओके कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं इसको थोड़ी बोल्ड कर देता हूँ, तो यहाँ पर स्क्रॉल करता हूँ और यहाँ पे स्टाइल पे क्लिक करके मैं बोल्ड कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्क्रॉल करता हूँ और मैं यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे इनेबल करके सेव कर देता हूँ, तो यहाँ पर शैडो हो गया, ठीक है। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे स्क्रॉल करता हूँ, अब इसको थ्री डी बना लेता हूँ, थोड़ी मोटा बढ़िया। थ्री डी पे क्लिक करके मैं इसको इनेबल कर देता हूँ और यहाँ पर मैं ऑब्लिक क्यूब पे क्लिक करके इसको वन रहने देता हूँ और यहाँ पर स्क्रॉल करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं इसकी एक कॉपी लेता हूँ, यहाँ पे मैं क्लिक करके कॉपी ले लिया, ठीक है, और इसको मैं साइड कर लेता हूँ। एडिट पे क्लिक करके मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर, और यहाँ पे क्लिक करके मैं सबसे पहले लैंग्वेज चेंज कर देता हूँ और हिंदी में लिख लेता हूँ ताकि ऑडियंस को जल्दी समझ आए। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ दोस्तों कि यहाँ से लगाएं। इसके बाद दोस्तों मैं इसको डन कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। अब मैं इसको यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ, ठीक है। इसको भी मैं बड़ा कर लेता हूँ इतना, ठीक है। इसके बाद मैं एक शेप्स लेता हूँ और यहाँ पर मैं इसको अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ।
इतने में मैं इसका कलर रेड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको रेड कर लिया, सेव कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे क्लिक करके इसको नीचे ला लेता हूँ इस तरीके से, ठीक है, और मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ। तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया लगने लगा, ठीक है। वीडियो मत छोड़ना, ठीक है, नहीं तो कुछ नहीं समझ पाओगे दोस्तों। अब दोस्तों जैसे मेरी वीडियो का टॉपिक ये है कि वायरल टैग यहाँ से लगाएं, तो कहाँ से लगाएं भाई, यहाँ पर कुछ लगाना पड़ेगा तब ना ऑडियंस को देख के पता चलेगा कि हाँ भाई यहाँ से लगाया जाता है। तो मैं क्या करता हूँ कि प्लस पे क्लिक करके अपने गैलरी से ला लेता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो कि ये रहे सबूत। अब ऑडियंस को देखकर जल्दी समझ आ जाएगा कि हाँ भाई यहाँ पर जो है तो वायरल टैग है। तो मैं यहाँ पर इसको सेट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं अपनी पीएनजी फ़ोटो लगा लेता हूँ, ठीक है, ताकि दिखने में और बढ़िया लगे और ऑडियंस को पता भी चले कि हाँ भाई इस बंदे की वीडियो है। तो मैं प्लस पे क्लिक करके अपने गैलरी से ला लेता हूँ। तो ये रही दोस्तों पीएनजी फ़ोटो, ठीक है। अगर आपको बनाना आता है तो अच्छी बात है, अगर आपको नहीं पता कि इस पीएनजी फ़ोटो को किस तरीके से बनाया जाता है तो मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन प्रेस करके आप ऑल पे क्लिक कर देंगे तो आपके पास मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आने लगेगी और आप नई नई चीज़ें सीखते रहेंगे। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे अपने फेस के इंप्रेशन से यहाँ पर कुछ और लिख देता हूँ ताकि दिखने में और बढ़िया लगे, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे क्लिक करके एक शेप्स लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे क्लिक करके मैं ये वाला फ्रेम चूज़ कर लेता हूँ, सेव कर देता हूँ, ठीक है, और इसको मैं यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर कुछ टाइप कर लेता हूँ। तो ए पे क्लिक करके, टेक्स्ट पे क्लिक करके, एडिट पे क्लिक करके मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिख लेता हूँ ओ माई गॉड, इतना लिखकर मैं इसको डन कर देता हूँ। इसके बाद मैं ओके कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों लिख के आ गया, तो मैं इसको उठाता हूँ और यहाँ पर सेट कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं इसमें कलर कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे स्क्रॉल करता हूँ और यहाँ पे कलर पे क्लिक करके मैं इसको ब्लैक कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं इसको थोड़ी बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर सेट कर दिया। अब दोस्तों जम रहा ना, यहाँ पर लिख दिया मैंने ओ माई गॉड, ठीक है। अब दोस्तों जो पीछे का बैकग्राउंड बचा हुआ है, अब मैं यहाँ पर भी कलर कर देता हूँ ताकि दिखने में और बढ़िया लगे। तो मैं क्या करता हूँ दोस्तों कि यहाँ पे क्लिक करके एक शेप्स लेता हूँ, ठीक है, इसको पूरे स्क्रीन में लगा लेता हूँ इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पर नीचे आता हूँ दोस्तों, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर कलर, तो मैं यहाँ पर दोस्तों कलर सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैं ये वाला कलर सिलेक्ट कर लिया, ठीक है, अब मैं सेव कर दिया। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और इसको सबसे नीचे ले जाता हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ। अब दोस्तों आप देख सकते हो कि मेरा thumbnail कितना बढ़िया लगने लगा, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ की कमी है, वो है एरो। तो दोस्तों मैं यहाँ पर एरो लगा देता हूँ ताकि दिखने में और बढ़िया लगने लगे, ठीक है। तो मैं प्लस पे क्लिक करके अपने गैलरी से ला लेता हूँ।
तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मेरा thumbnail बनके रेडी हो चुका है। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आप इस वीडियो को ध्यान से देखे होंगे और अपना अच्छा खासा thumbnail बना लेंगे। रही बात दोस्तों एरो और पीएनजी फोटो की, तो आपको टेंशन नहीं लेना, ठीक है। सिंपली दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन प्रेस करके आपको ऑल पे क्लिक कर देना है, तो मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आने लगेगी और आप वहाँ से देखकर सीख जाएंगे, ठीक है। अब इसको सेव कैसे करें, तो सेव करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करना है, सेव एस इमेज पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको कस्टम में क्लिक करना है, यहाँ पर आपको अल्ट्रा सिलेक्ट कर लेना है, इसके बाद सेव टू गैलरी कर देना है, तो ये आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा, ठीक है, और आप बड़े आसानी से यूज कर पाएंगे। सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।